Hello everyone, my name is Parth and welcome back to my YouTube channel. आज स्टार्ट करेंगे animal classification chapter number 6 from 10th standard science to text book, बराबर है। This is lecture number 1। If you are new to the channel, subscribe कर देना, शेयर करना इस वीडियो को और लाइक भी करना, मुझे बहुत अच्छा लगेगा। चलिए शुरू करते हैं। बच्चों, इमेजिन करो मैं घर से बाहर निकला और मैंने इस दुनिया को अपनी आंखों से देखा, तो मुझे क्या दिखा? I saw a variety of animals around me. बहुत सारा अलग-अलग भिन्न भिन्न प्रकार का एनिमल्स मुझे दिखा। ठीक है, तो मैंने क्या देखा? मैंने देखा some animals are very very small. कीड़े मकोड़े, कॉकरोच, अर्थवर्म, ये जो भी हैं, लिजर्ड, एनिमल्स बहुत छोटे हो सकते हैं। While some animals are very very big. हाथी, घोड़ा, गधेड़ा, गाय, क्रोकोडाइल, ये जो भी हैं, they are very very big. फिर मैंने देखा some animals live on land, जमीन पे रहने वाले टेरेस्ट्रियल एनिमल्स हैं, बराबर है। While some animals live in water, जिनको हम एक्वेटिक एनिमल्स बोलते हैं, जो पानी में रहते हैं। ठीक है, ये भी मैंने देखा। फिर मैंने देखा some of the animals will crawl. Crawl मतलब वो लोग रेंग कर चलते हैं, घसर घसर के चलते हैं। फॉर एग्जाम्पल स्नेक, जिसको लेग्स होते नहीं हैं, तो ये क्रॉल करेगा। While some animals will swim in water, जो भी फिशेज हैं उनके पास होते हैं फिन्स, टेल होती है, so that they can swim easily in the water. And कुछ एनिमल्स होते हैं जो हवा में उड़ने वाले हैं, फॉर एग्जाम्पल बर्ड्स, जिनके पास स्पेशल अडेप्टेशन है, उनके पास है wings so that they can fly in the air, बराबर है। ठीक है, फिर मैंने देखा some animals have scales on the body. अभी ये क्रोकोडाइल और फिश, इनके बॉडी के ऊपर आपको छोटा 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 पार्ट्स दिख रहा है। ये जो पार्ट्स है ना, इनको बोलते हैं स्केल्स। स्केल्स क्या करते हैं? They are the outer protective covering of the body. इनको हम एक्सोस्केलेटन भी बोलते हैं। एक्सो मतलब आउटसाइड, स्केलेटन मतलब प्रोटेक्टिव कवरिंग। ठीक है, तो इनके पास क्या है? स्केल्स हैं। While some have feathers, birds जो हैं उनके बाहर क्या होते हैं? फेदर्स होते हैं। तो बर्ड्स का एक्सोस्केलेटन फेदर का होता है, जो उनको उड़ने में भी हेल्प करने वाला है। एंड जो भी बाकी के मैमल्स हैं उनका एक्सोस्केलेटन क्या होगा? हेयर होगा। ये जो भी बाल वगैरह दिख रहे हैं ये भी क्या है? एक्सोस्केलेटन है। सिंपल। चलिए बच्चों, तो एक आपको अलग बात बताता हूं, बहुत ध्यान से सुनना। According to a recent study क्या पता चला, there are 7 million species of animals on this earth. 7 million मतलब 70 लाख। मैं सिर्फ एनिमल्स का बात कर रहा हूं, प्लांट्स का नहीं, माइक्रो ऑर्गेनिजम्स का नहीं, ओनली एनिमल्स। 70 लाख स्पीशीज मतलब क्या? प्रजातियां।
अब इतने सारे स्पीशीज हैं एंड अगर मुझे उनको पढ़ना है, I want to study the animals, एक एक करके अगर मैंने एनिमल पढ़ा तो मेरी पूरी जिंदगी, मेरी बहुत सारी जिंदगियाँ निकल जाएँगी, लेकिन मैं एनिमल्स को पढ़ नहीं पाऊँगा। Do you agree? इतने सारे एनिमल्स हैं, एक एक को पकड़ के पढ़ना पॉसिबल नहीं है। बात बराबर है? इट इज इम्पॉसिबल, डिफिकल्ट छोड़ो, impossible to study every species individually. But क्या मैं एक चीज कर सकता हूं? सिमिलर सिमिलर एनिमल्स को मैंने अगर एक ग्रुप में डाल दिया, किसमें डाल दिया? ग्रुप में। फॉर एग्जाम्पल बर्ड्स ले लो, बहुत सारे हैं, ह्यूज वेराइटी ऑफ बर्ड्स, ठीक है, लेकिन मैंने बर्ड्स का एक ग्रुप बनाया। अभी ध्यान से सुनना, मैंने एक बर्ड लिया, मैंने उस बर्ड का कैरेक्टर्स पढ़ा, तो मुझे क्या पता चला? बर्ड के पास फेदर्स हैं, वो उड़ सकता है, उसके पास विंग्स हैं, उसके पास बीक है, ठीक है, वो अंडे देता है, नेस्ट में रहता है। तो ये सारी चीजें मुझे एक बर्ड को पढ़ के पता चली। बट यही सेम कैरेक्टर्स, सिमिलर कैरेक्टर्स बाकी के भी बर्ड्स में हैं। तो मैंने अगर एक बर्ड अच्छे से पढ़ा तो मुझे पूरा ग्रुप का कैरेक्टर्स समझ में आ जाएगा। क्या नहीं, इसे स्टडी इजी हो जाएगी। Are you understanding? तो हमें क्या करना है बाबा? सेम सेम एनिमल्स का क्या करने का, ग्रुप बनाने का है। That's it, simple. चलिए, सो हम क्या करेंगे, we will categorize the animals into groups and sub groups. पहले बड़े बड़े ग्रुप बनेंगे, उसके नीचे छोटे छोटे ग्रुप्स बनेंगे and the study will become easier. Simple, groups बनाने हैं और सब ग्रुप्स बनाने हैं so that the study becomes easy. तो how do we define animal classification? इस छोटे से प्रोसेस का, छोटा सा प्रोसेस नहीं है, इसका डेफिनेशन क्या है चलिए देखते हैं। काफी सिंपल है बच्चों, ग्रुपिंग ऑफ एनिमल्स, मेरे साथ साथ बोलना, grouping of animals into groups and sub groups, बड़ा बड़ा ग्रुप्स, छोटा छोटा groups, based on their similarities and differences. मतलब सिमिलर सिमिलर एनिमल्स को एक ग्रुप में डाल दिया एंड अगर मुझे उनके अंदर कुछ डिफरेंस मिला तो मैं एक नया ग्रुप बना दूँगा, वहाँ पे एक सब ग्रुप बन जाएगा। Are you understanding? Groups and sub groups based on similarities and differences. This process is called nothing but animal classification. काफी सिंपल चीज है बच्चों, चलिए थोड़ा आगे जाते हैं। तो बच्चों सबसे पहले आज traditional method of classification देखेंगे। ट्रेडिशनल मतलब थोड़ा पुराना मेथड ऑफ classification. इसी मेथड के अंदर कुछ एडवांसमेंट आई, कुछ चीजें ऐड हुई and modern method of classification बना, जो हम अगले लेक्चर में देखेंगे। So according to traditional method दो मेजर ग्रुप्स थे। कितने मेजर ग्रुप थे एनिमल के? दो।
देखो, पहला ग्रुप का नाम है Non Chordates एंड दूसरा था Chordates. Non Chordates, Chordates. अभी जो नॉन कॉर्डेट एंड कॉर्डेट है, इनके बीच में हमें तीन चार पॉइंट का डिफरेंस देखना है, ठीक है। तो सबसे पहली बात करेंगे नोटोकॉर्ड की। देखो, नॉन कॉर्डेट में नोटोकॉर्ड इज एब्सेंट, Chordates में नोटोकॉर्ड इज प्रेजेंट। लेकिन नोटोकॉर्ड क्या है, सुनो, it is a rod like structure that supports the body. अभी आपको यहां पे एक इमेज दिख रहा है, ये इमेज एक एम्ब्रियो का है। एम्ब्रियो क्या होता है? एक छोटा सा बेबी जो मम्मी के यूट्रस में प्रेजेंट है, बराबर है। और वो एम्ब्रियो बड़ा होके बाहर आएगा, डिलीवर होगा आफ्टर नाइन मंथ्स, बराबर। एम्ब्रियो में आपको अंदर एक रेड कलर का रॉड दिख रहा है, ऐसा कर्व्ड रॉड है, उसको हमने नोटोकॉर्ड बोला है। ये नोटोकॉर्ड जब ये बेबी बड़ा होगा, जब ये एम्ब्रियो बड़ा होगा, नोटोकॉर्ड क्या बन जाएगा? बैकबोन। आपका जो वर्टिब्रल कॉलम है, आपका जो बैकबोन है, ये कहां से बनता है? नोटोकॉर्ड से। तो कैन आई से ये notochord, it is just a rod like structure that supports the body. अगर आपका बैकबोन नहीं होगा तो आप सीधा खड़ा भी नहीं रह पाओगे। Are you understanding? तो ये रॉड Non Chordates में एब्सेंट है एंड Chordates में प्रेजेंट है। सिंपल बात है बच्चों, नोटोकॉर्ड की बात हो गई। दूसरी बात हम करेंगे नर्व कॉर्ड की। नर्व कॉर्ड क्या होता है, सुनो। The major cord of nerve fibres running the length of an animal's body. मतलब अभी ये एम्ब्रियो में आपको एक ब्लू कलर का पार्ट दिख रहा है जो उसके पीठ पे है, ठीक है, उसको हमने नर्व कॉर्ड बोला है। It is made up of nerve fibres, मतलब न्यूरॉन्स का बना हुआ है। किसका बना हुआ है? न्यूरॉन्स का। एंड जब ये एम्ब्रियो बड़ा होगा, डिलीवर होगा, तो ये नर्व कॉर्ड क्या बन जाएगा? उसका ब्रेन एंड उसका स्पाइनल कॉर्ड। ठीक है बच्चों, ब्रेन एंड स्पाइनल कॉर्ड क्या है? नर्व कॉर्ड है। सिंपल, जो बॉडी को कंट्रोल करते हैं, कोऑर्डिनेट करते हैं। सिंपल, पूरे बॉडी को कंट्रोल करने वाले हैं। तो Non Chordates के अंदर इट मे बी प्रेजेंट, उनके अंदर नर्व कॉर्ड हो भी सकता है और नहीं भी हो सकता है। But if it is present, अभी वो कीड़े के अंदर देखो, if it is present it is paired. आपको उस कीड़े के अंदर कितना कॉर्ड दिख रहा है? दो है ना, तो can I से it is paired and it is solid in nature. Solid मतलब क्या? पूरा अंदर से भरा हुआ। मतलब क्या सर? सुनो, अपने पास जो स्पाइनल कॉर्ड है जो पीछे है, स्पाइनल कॉर्ड अपना अंदर से हॉलो है, अंदर एक पतला गैप है। आपने रिफिल देखा है पेन का? रिफिल के अंदर बीच में कैसा गैप होता है जहां पे इंक भरते हैं। सिमिलरली अपने स्पाइनल कॉर्ड में भी सेंटर में एक पतला गैप है, अपना स्पाइनल कॉर्ड हॉलो है। लेकिन इनका स्पाइनल कॉर्ड, इनका नर्व कॉर्ड कैसा है? इट इज सॉलिड, मतलब पूरा अंदर से भरा हुआ है, कुछ भी गैप वगैरह होल वगैरह नहीं है। सिंपल।
एंड तीसरी बात, it is present on the ventral side. मतलब क्या, ये कीड़ा है, हम्म, नॉन कॉर्डेट का ये कीड़ा है जो ऐसे जमीन पे चल रहा है, तो उसका जो लोअर पार्ट है जो जमीन की तरफ है, that lower part is called as ventral side. And उसका जो अपर पार्ट है which is towards the sun, ऊपर से सन आता है ना, तो अपर पार्ट को बोलते हैं डोर्सल साइड, वेंट्रल डोर्सल, ठीक है। अगर मैं ऐसे चार पैर पे चलूं तो मेरा चेस्ट पार्ट नीचे रहेगा, दिस पार्ट, तो ये क्या हो जाएगा, वेंट्रल साइड। एंड मेरा बैक ऊपर रहेगा तो ये क्या हो जाएगा, डोर्सल साइड। समझ रहे हो, वेंट्रल एंड डोर्सल। तो इनका नर्व कॉर्ड नॉन कॉर्डेट का किधर है, नीचे है, ऑन द वेंट्रल साइड। समझे डिफरेंस? तो अपने में क्या है, देखो Chordates में इट इज ऑलवेज प्रेजेंट, हमेशा नर्व कॉर्ड रहने वाला है, एंड इट इज सिंगल। उनके पास कैसा, दो दो है ना, अपने पास कैसा है, सिंगल है। अच्छा, अंदर से कैसा है, हॉलो है। उनका कैसा है, सॉलिड है, अपना hollow. And it is present on the dorsal side, मतलब किधर है, मेरे पीछे है। उनका किधर है, नीचे है, वेंट्रल साइड है। समझ रहे हो डिफरेंस, ये और नो? थोड़ा आगे जाए, ठीक है। तीसरी बात करेंगे गिल स्लिट्स की। नॉन कॉर्डेट में गिल स्लिट्स नहीं होते हैं, कॉर्डेट में गिल स्लिट्स होते हैं। गिल स्लिट्स क्या है, मछली में आपने देखा है, फिश में साइड में ऐसी ओपनिंग्स होती हैं जहां से वो रेस्पिरेशन करती है, ऑक्सीजन का एक्सचेंज होता है। आर यू अंडरस्टैंडिंग? ठीक है, लेकिन मैं भी कॉर्डेट हूं ना, मेरे पास अभी गिल स्लिट्स नहीं है, लेकिन जब मैं एम्ब्रियो था, ये फोटो देखो, जब मैं भी एक एम्ब्रियो था मेरे पास गिल स्लिट्स थे, लेकिन जैसे ही वो एम्ब्रियो बेबी बना, डेवलप हुआ, गिल स्लिट्स चले गए एंड लंग्स आ गए। मतलब हर एक एनिमल जब एक एम्ब्रियो होता है उसके पास गिल स्लिट्स प्रेजेंट होते हैं Chordates में, नॉन Chordates में नहीं होते हैं gill slits. Are you understanding? समझ रहे हो? This is also an evidence of evolution कि मछलियों में से ही, फिशेज में से ही टेरेस्ट्रियल एनिमल्स बने होंगे। दैट इज वाई अपने एम्ब्रियो में भी अभी भी गिल स्लिट्स आते हैं, लेकिन बाद में चले जाते हैं। बात समझ में आई बच्चों? लास्ट बात करेंगे हार्ट की। इनमें अगर हार्ट प्रेजेंट है नॉन Chordates में, if it is present it is on the dorsal side, मतलब ये कॉकरोच जो है, कॉकरोच के पीठ पे, उसके बैक साइड पे रहेगा, डोर्सल साइड पे हार्ट रहेगा। एंड नर्व कॉर्ड किधर है, ventral side on the bottom. And अपने में Chordates में बाबा हार्ट किधर है, ऑन द वेंट्रल साइड, आगे है ना। एंड अपना नर्व कॉर्ड किधर है, on the dorsal side, back side. Ventral dorsal थोड़ा याद कर लेना, पढ़ लेना, थोड़ा कंफ्यूजिंग हो सकता है, कॉम्प्लिकेटेड हो सकता है एट टाइम्स। यहां तक बात समझ में आई है? चलिए थोड़ा आगे जाते हैं। तो यहां तक हो गई सारी डिफरेंस की बातें, सारे पॉइंट समझ में आ गए। देखो बच्चों, असली मजा तो अब आएगा आपको। क्यों आएगा वो भी बताता हूं। बिकॉज ये जो नॉन Chordates है ना, इसमें आते हैं टेन ग्रुप्स। हमने बोला था ना क्लासिफिकेशन में ग्रुप्स होते हैं, सब ग्रुप्स होते हैं, तो अब आएंगे groups. Ten groups called as phyla.
सिंगुलर फाइलम, प्लूरल फाइला। कितने फाइला? दस फाइला। तो उनके नाम हमें याद रखने हैं जो काफी डिफिकल्ट हैं, जबड़ा तोड़ हैं, बहुत मजा आने वाला है पढ़ते वक्त। तो बच्चों उनको याद रखना अपने को सीक्वेंस में है, ऑर्डर में भी याद रखना है, उल्टा पुल्टा नहीं कर सकते, आगे पीछे नहीं कर सकते। तो उनको याद रखने के लिए आपको मैं कहानी बताऊंगा। बहुत ही बकवास कहानी है, कहानी का कोई मतलब नहीं बनता है, लेकिन कहानी याद रखना। चलिए कहानी देखते हैं। मैंने ली हुई है पूरी। क्या ली है? पूरी। पूरी को मैं कोल पे, कोयले पे सेक रहा हूं। यहां तक बात बराबर है। सेकने के बाद पूरी को मैं डालूंगा प्लेट पे। चलो डाल दिया। तो पूरी के नीचे जो ऐश थे कोयले के, वो सारे ऐश आ गए प्लेट पे। यहां तक बात समझी? पूरी कोयले पे सेका, प्लेट पे डाला, ऐश आ गए। ठीक है। फिर वहां मेरी दोस्त आई एनी। एनी ने पूछा पार्थ इसका अर्थ क्या है? देखो बच्चों स्टोरी का कुछ भी मतलब नहीं है, बकवास है बिल्कुल, लेकिन याद रखना पूरी, पूरी को किस पे सेका? कोयले पे। पूरी को डाला प्लेट पे, प्लेट पे आ गए एशेज। कौन आई वहां पे? एनी। एनी ने पूछा अर्थ क्या है। ठीक है, यहां तक बराबर है अर्थ। तो मैंने कुछ भी बकवास उसको फेंक दिया। मैंने बोला मलिश्का ने, एक लड़की है जिसका नाम है मलिश्का, मलिश्का ने एक आईना, मिरर, हेमा, ये लड़के का नाम क्या है? हेमा। मलिश्का ने एक आईना हेमा से चुराया। आपको पूरा बकवास समझ में आया? पूरी, पूरी किसको, किस पे सेक रहे थे? कोयला। सेकने के बाद पूरी को डाला प्लेट पे, प्लेट पे आ गए एशेज। कौन आई वहां पे? एनी। एनी ने पूछा अर्थ क्या है? तो मैंने क्या बकवास की? मलिश्का ने एक आईना हेमा से चुराया। यहां तक की बकवास समझ में आई है? तो अभी नाम सुनो बच्चों इनका। पहला जो फाइलम है, ग्रुप है, जिसका नाम है प्रोटोजोआ। देखो ये प्रोटोजोआ आपने पहले स्टैंडर्ड्स में भी पढ़ा हुआ है। प्रोटोजोआ में सब यूनिसेल्यूलर एनिमल्स आते हैं, अमीबा है, पैरामीशियम है, यूग्लिना है, ये सारे प्रोटोजोआ में आ जाएंगे। अभी इसके बाद सुनो, पूरी, पूरी मतलब पॉरीफेरा। पॉरीफेरा काफी सिंपल नाम है। पूरी को किस पे सेक रहे थे? कोल पे। तो दूसरा जो ग्रुप है वो है सेलेंटरेटा। देखो उसका स्पेलिंग कोएलेंटरेटा जैसा दिखता है, लेकिन हम प्रोनाउंस कैसे करेंगे? सेलेंटरेटा। पूरी, पूरी के बाद कोल, सेलेंटरेटा। फिर पूरी को प्लेट पे डाला तो आया प्लेटी हेलमिन्थस। प्लेट मतलब प्लेटी हेलमिन्थस। फिर प्लेट पे एशेज आ गए तो एशेलमिन्थस। देखो बच्चों स्पेलिंग भी देखो, प्रोनाउंसिएशन भी देखो, एशेलमिन्थस। यहां तक सिंपल है। फिर मेरी दोस्त आई एनी।
एनी ने क्या बोला? एनी आई एनिलिडा। एनी ने बोला अर्थ क्या है? अर्थ मतलब आर्थ्रोपोडा, एनिलिडा आर्थ्रोपोडा। तो मैंने क्या बकवास दी? मलिश्का ने मोलस्का, मलिश्का ने एक आईना एकाइनोडर्माटा। देखो भाई स्पेलिंग भी देखो, प्रोनाउंसिएशन भी देखो, एकाइनोडर्माटा। मलिश्का ने एक आईना, हेमा हेमिकॉर्डेटा, हेमिकॉर्डेटा। यहां तक हो गए नॉन chordates के फाइलम। फिर कॉर्डेट में there is only one phylum, Chordata, चुराया, चोर डेटा, कॉर्डेटा। यहां तक बात समझी बच्चों? पूरी कोयला, प्लेट, ऐश, एनी, अर्थ, मलिश्का ने एक आईना हेमा से चुराया, कॉर्डेटा। ये हो गई सारी बातें, यहां तक बात समझ में आ गई बच्चों। अभी देखिए कॉर्डेटा के भी अंदर कॉर्डेटा फाइलम है ना, तो फाइलम के अंदर आएगा सब फाइलम। तो there are three sub groups called as sub phylum, sub phyla. कितने सब फाइलम है? तीन है। देखो यूरोकॉर्डेटा, सेफेलोकॉर्डेटा एंड वर्टिब्रेटा क्रेनिएटा, दोनों नाम चलता है, vertebrata craniata, urochordata, cephalochordata, vertebrata, craniata. यहां तक बात समझी। लास्ट बात, ये जो वर्टिब्रेटा है सब फाइलम, इसके भी अंदर आते हैं सिक्स क्लासेस, और भी सब ग्रुप हैं जिसको हम बोलते हैं क्लास। कितने क्लास हैं? सिक्स। देखो भाई, साइक्लोस्टोमेटा, पाइसेस मतलब मछलियां, एम्फीबियंस, फ्रॉग्स, रेप्टाइल्स जो भी आपके स्नेक है, लिजर्ड है वो सब, एव्स मतलब बर्ड्स, एंड लास्ट में आते हैं मैमल्स। लास्ट में हम सबसे डेवलप्ड है, सबसे ज्यादा एडवांस्ड हम है मैमल्स। यहां तक बात समझ में आई बच्चों? तो मैं थोड़ा यहां आ जाता हूं एंड फटाफट मुझे पूरा बता दो Non chordates भाई, protozoa, Porifera, Coelenterata, Platyhelminthes, Aschelminthes, Annelida, Arthropoda, Mollusca, Echinodermata, Hemichordata. ये हो गया Non chordates. कहानी याद रखना, बाय हार्ट हो जाएगा, कुछ भी डिफिकल्ट नहीं है। Chordates में भाई आया कॉर्डेटा। कॉर्डेटा के अंदर कितने सब फाइलम है? तीन। कौन से कौन से? फटाफट फटाफट फटाफट। यूरोकॉर्डेटा, सेफेलोकॉर्डेटा, वर्टिब्रेटा, क्रेनिएटा। अभी वो भाई वर्टिब्रेटा क्रेनिएटा के अंदर कितने क्लास हैं? साइक्लोस्टोमाटा, पाइसेस मतलब मछलियां, एम्फीबिया, रेप्टिलिया, एव्स एंड मैमेलिया। तो भाई ये हो गई सारी ग्रुपिंग की बातें, कॉर्डेटा, नॉन कॉर्डेटा, सारे नाम आपको मैंने बता दिए। थोड़ा कोशिश करना उनको याद करने का बच्चों, बहुत मजा आएगा। हाँ, आई होप आपको अच्छा लगा वीडियो। लाइक कर देना, शेयर कर देना, सब्सक्राइब भी कर देना चैनल को if you are new. And as usual thank you very much.